सुनी प्रभु वचन हर्ष हनुमाना, सरनागत बछल भगवाना। ये दोहा रामायण में लिखा है या रामचरितमानस में, ये बता पाना काफी मुश्किल है, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें रामायण या रामचरितमानस में अंतर नहीं पता होगा। इसलिए आज इस वीडियो में आपको वही अंतर बताएंगे। तो चलिए अब बताते हैं वो अंतर।
राम राम, जय माता दी। मैं आचार्य इंद्रदेव वशिष्ठ कालिका धाम ज्योतिष से। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं भगवान श्री राम जी के पवित्र श्री रामायण और रामचरितमानस के बारे में। श्रीमद् वाल्मीकि जी द्वारा रचित रामायण और गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित श्री रामचरितमानस के बारे में। वैसे आप सब जानते होंगे कि दुनिया भर में तकरीबन 300 से ज्यादा भाषाओं में श्री रामायण लिखी गई है। जिस देश में जिस भाषा में भगवान की कथा आसानी से समझ सके लोग तो लिखी गई है। तो आइए बात करते हैं श्रीमद् वाल्मीकि रामायण जी के बारे में। दर्शकों, ब्रह्म ऋषि महर्षि वाल्मीकि जी ने ये कथा भगवान की ये रामायण जैसा पवित्र ग्रंथ राम काल में ही लिखा है। चौबीस हजार श्लोकों का ये पवित्र ग्रंथ रामायण काल में, राम काल में लिखा है, इसलिए सबसे ज्यादा प्रमाणिक माना जाता है। ब्रह्मा जी के आदेशानुसार महर्षि वाल्मीकि जी ने ये इतना बड़ा ग्रंथ, इतना बड़ा महाकाव्य लिखा। महर्षि वाल्मीकि जी को आदि कवि भी कहा जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि वो इतने महान कवि भी हैं कि वो किसी भगवान की एक कथा के पीछे, यहां तक कि मां जानकी के आंसू के पीछे, अश्रु के पीछे वो पूरा एक ग्रंथ लिख सकते हैं। इतने बड़े कवि हैं। आज से कई हजार साल पहले संस्कृत भाषाएं चलती थी, तो महर्षि वाल्मीकि जी ने इस महान ग्रंथ को संस्कृत भाषा में लिखा है। ये हिंदू सनातन धर्म के लोगों के लिए गौरवशाली एक इतिहास है और सबसे ज्यादा प्रमाणिक ग्रंथ है। महर्षि वाल्मीकि जी ने जो ये रामायण लिखा है, इसको ही आधार मानकर गोस्वामी तुलसीदास जी ने अवधि बड़ी सरल भाषा में, हिंदी भाषा में श्री रामचरितमानस लिख दिया है, ताकि प्रत्येक मनुष्य तक ये कथा, भगवान की पवित्र कथा आसानी से पहुंच सक सके, पहुंच सके। क्योंकि हर एक इंसान, संस्कृत तो जैसे विलुप्त सी होती जा रही है ना, तो रामायण तो संस्कृत में लिखी है, बहुत महान ग्रंथ है, लेकिन हिंदी सरल भाषा में गोस्वामी तुलसीदास जी ने इसकी रचना की है। पंद्रह सौ चौवन संवत में गोस्वामी तुलसीदास जी का जन्म हुआ है।
अब अगर हम फर्क की बात करते हैं तो दर्शकों, वैसे अगर धार्मिक तरीके से देखें, भावनात्मक तरीके से देखें तो इन ग्रंथों में कोई फर्क नहीं है, लेकिन अगर आप पढ़ करके कुछ फर्क समझना चाहते हैं, अगर आपको लगता है ऐसा फर्क है, फर्क फिर भी नहीं है, कोई फर्क नहीं है। मैंने पहले भी कहा कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने वाल्मीकि रामायण को आधार मान करके रामचरितमानस की रचना की है, लेकिन गोस्वामी तुलसीदास जी ने भावनात्मक तरीके से भी इस ग्रंथ को लिखा है। तो जैसे कुछ छोटे मोटे प्रसंग में आपको परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं। जैसे श्रीमद् वाल्मीकि रामायण में लिखा है कि हनुमान जी समुद्र को पार जब किए तो तैर करके पार करके लंका गए, और वहीं गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है कि लांग करके गए, उड़ करके गए। तो ये कथाएं या भाव की बात है, कुछ विशेष फर्क नहीं है। ये कथा वाल्मीकि महाराज जी से लिखने से पहले भी भगवान शिव के हृदय में थी, मन में थी, इसलिए इसे मानस भी कहते हैं, श्री रामचरितमानस। और रामायण भगवान जी के, श्री राम जी के जीवन का इतिहास, भगवान राम के जीवन की सारी घटनाएं। इसलिए ये सभी ग्रंथ मनुष्य मात्र को कल्याणकारी हैं, मोक्ष देने वाले हैं। और इन सभी ग्रंथों में सभी दैवी आपदाओं का जिक्र है। अगर हम आज की बात भी करते हैं तो देखिए, जब अधर्म ज्यादा बढ़ता है, पाप अत्याचार ज्यादा बढ़ जाता है, दंभ, झूठ, मत्सर, ये चीजें ज्यादा हो जाती हैं। यहां तक कि अब अगर आजकल आप देखो तो जहां इस मनुष्य की आस्था जुड़ी है, धर्म, कर्म, यज्ञ, अनुष्ठान, नाम जाप, मंत्र जाप, पूजा पाठ, तो जो दुष्ट हृदय के लोग हैं इसमें भी आपत्ति करते हैं। जैसे आपने देखा होगा राम, कृष्ण, शिव, गुरु नानक, भगवान वाल्मीकि जी का भी कई बार प्रतिमाओं में, तस्वीरों में आपने कुछ दुष्ट लोगों को अपमान करते हुए भी देखा होगा। और जब ये सब चीजें बढ़ जाती हैं, पाप बढ़ जाता है, मनुष्य अपने आप को सर्वज्ञ समझ, समझने लग पड़ता है, तो फिर ये दैवी आपदाएं आया करती हैं। तो उम्मीद करता हूं आप सब बात को बहुत अच्छी तरह समझे होंगे। और घर पर बैठ करके अगर आप संस्कृत जानते हैं तो वाल्मीकि रामायण जी का पाठ करें, नहीं तो श्री रामचरितमानस जी का घर में निरंतर पाठ करें। एक एक चौपाई आपको जीवन में कल्याण करने वाली है। उसमें तो वैसे भी लिखा है, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे ही पारा। वैसे तो भगवान के बारे में जितना कोई बोल ले, जितना पढ़ ले, उतना ही कम है। बहुत सारी भाषाओं में रामायण लिखी गई है, लेकिन अगर आप सच मानो तो परमात्मा के बारे में अंत में तो ये लिखा है ना कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, वो भी अनंत है, उसकी कथा भी अनंत है, उसको कोई पार ही नहीं है। तो इसलिए श्री राम के आदर्शों पर चलने मात्र से ही जीवन सफल भी होता है, कामयाब भी होता है। इसलिए हमें अपने बच्चों को, आने वाले पीढ़ी को, या अपनी जनरेशन को ये सब कुछ बताना होगा, समझाना होगा। जैसे आजकल बच्चे ना फिल्मी एक्टरों के तस्वीर घर पे लगाना, उनके आदर्श पर चलना, उनको कॉपी करना, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो हमें बताना होगा, राम कृष्ण शिव गुरु नानक के बारे में समझाना होगा। और ये बिल्कुल सत्य है, राम कृष्ण गुरु नानक बजरंगबली के आदर्श पर जो चलेगा, चलता है, उसका जीवन बहुत जल्दी सफल हो जाता है। जय श्री राम, जय माता दी। बहुत बहुत धन्यवाद।
ये सभी जानते हैं कि रामायण की रचना वाल्मीकि जी ने और रामचरितमानस की गोस्वामी तुलसीदास जी ने की थी, और अब दोनों ग्रंथों के बीच का अंतर भी जान गए हैं। पर इन्हें पढ़ते समय मन में श्री राम की छवि हमेशा रहती है। जय श्री राम। kundli tv डेस्क से दीक्षा गुप्ता की रिपोर्ट।